हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exampathfinder में। इस चैनल पर हम आपके लिए लेकर आते हैं एग्जाम रिलेटेड हर इंफॉर्मेशन और अलर्ट्स। तो फ्यूचर में ऐसे ही और भी इंफॉर्मेशन के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ और साथ ही साथ हमारे प्लेटफॉर्म alert.exampathfinder.com पर भी विजिट करें। तो आज जिस गवर्नमेंट एग्जाम की इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो है Arunachal Pradesh staff selection board का। जी हाँ, Arunachal Pradesh के स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड का एग्ज़ाम हुआ था और अब डॉक्यूमेंट verification होनी है, तो उसका नोटिस रिलीज़ हो चुका है। चलिए मैं आपको रोल नंबर, एग्ज़ाम और ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में बता देती हूँ। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन को आप हमारे अटैचमेंट सेक्शन में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। तो ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन। यहाँ पर बताया गया है कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जो हुआ था 25 मार्च 2022 से लेकर 6 अप्रैल 2022 तक और WRITTEN EXAM हुआ था 26 जून 2022 को for the post of forester and forest guard. Advertisement number यहाँ बताए गए हैं। तो after physical test and written test shortlisted candidates की जो लिस्ट है वो रिलीज़ कर दी गई है और यहाँ पे वेटिंग में जो कैंडिडेट्स हैं उनका भी वेटिंग लिस्ट जारी कर दिया गया है। साथ में यहाँ Forest Guard में जितने भी शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स हैं उनके रोल नंबर्स मेंशन है यहाँ पे और उसकी वेटिंग लिस्ट में भी दो कैंडिडेट्स के रोल नंबर हैं वो यहाँ पर बताए गए हैं। उसके बाद यहाँ देखिए थर्ड पॉइंट में लिखा गया है कि शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स को मैंडेटरी है अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना। साइट यहाँ पर बताई गई है www.apssb.nic.in। यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। ये डॉक्यूमेंट्स आप 1 जुलाई 2022 से और 11 जुलाई 2022 तक सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दी गई है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं। साथ ही में यहाँ बताया गया है कि अगर आप अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करते हैं तो आपका कैंडिडेचर रिजेक्ट किया जा सकता है। तो इट्स गुड कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड कर दें, साइट जो यहाँ पर बताई गई है। साथ ही साथ आप अपने डॉक्यूमेंट verification के लिए भी जाना है जो कि 19 जुलाई 2022 को होगा। एड्रेस यहाँ पर बताया गया है APSSB office, C sector, Itanagar. जो जो डॉक्यूमेंट्स ऊपर बताए गए हैं वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाने हैं और साथ में दो पासपोर्ट साइज फोटो भी लेकर जानी है। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आप कुछ शेयर करना चाहते हैं, कुछ डिस्कस करना चाहते हैं तो आप इस दिए गए येलो बटन पर क्लिक करके हमारे कम्युनिटी पेज पर पहुँच सकते हैं। यहाँ पर देखिए ऑनगोइंग डिस्कशंस बहुत सारे हैं, आप इनमें अपने थॉट्स, अपने कमेंट्स लिख सकते हैं, साथ ही अपने फेलो स्टूडेंट्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। अब स्क्रॉल डाउन करके एंड में आएंगे तो आपको राइट और रिप्लाई का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप अपने विचार अपने फेलो स्टूडेंट्स के साथ शेयर कर सकते हैं। तो फ्यूचर में तो फ्यूचर में ऐसे ही और वीडियोस के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे कि आपकी कोई भी इन्फॉर्मेशन ना छूटे। इस वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।